Hey guys, welcome to Competitive Exams Point. तो गाइस, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे स्टाफ नर्स का क्वेश्चन पेपर। स्टाफ नर्स का आपका एग्ज़ाम हुआ है आज सुबह और इस एग्ज़ाम का पोस्ट कोड है आठ सौ बानवे। तो इस क्वेश्चन पेपर का हम जीके सेक्शन डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली मेरी वीडियोज़ की जो भी नोटिफिकेशन है उनको आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाएँ। तो चलिएगा शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में हिमाचल प्रदेश की साक्षरता दर के अनुसार रैंक कितनी है? तो सही आंसर होगा इसमें आपका डी इलेवन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हिमाचल प्रदेश में पांगवाला और स्वांगला क्या है? तो 122 का आपका सही आंसर होगा बी, अनुसूचित जनजातियां। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील कौन सी है? तो प्राकृतिक झील सबसे बड़ी आपको पता है रेणुका झील सबसे बड़ी है प्राकृतिक झील। तो इसमें सही ऑप्शन कौन सा होगा? इनमें से कोई नहीं, डी, क्योंकि ऑप्शन में नहीं है रेणुका। और अगर कृत्रिम झील पूछा जाता है मैन मेड तो होगी गोविंद सागर। तो सही आंसर होगा इसमें डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नरसिंह टिब्बा हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो 124 का आपका सही आंसर होगा ए, चंबा में, चंबा में स्थित है नरसिंह टिब्बा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, करेली झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो सही आंसर है इसमें आपका कांगड़ा, कांगड़ा जिले में पड़ती है करेली झील। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जिजेद उत्सव हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? तो ये जो मनाया जाता है ये लाहौल स्पीति में मनाया जाता है। इस ऑप्शन के बारे में मैं श्योर नहीं हूँ, आप प्लीज़ इसको चेक कर लीजिएगा, लेकिन जितना मेरे को लग रहा है कि इसका आंसर होगा ये होगा लाहौल स्पीति। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शेषु मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? तो 127 का आपका सही आंसर होगा सी, मंडी में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्यारदा दून घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो 128 का आपका सही आंसर होगा बी, सिरमौर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? तो 129 का आपका सही आंसर होगा डी, किब्बर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बुशहर रियासत की स्थापना किसने की? तो 130 का आपका सही आंसर होगा सी, प्रद्युमन ने की थी बुशहर रियासत की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 131वां क्वेश्चन है, जासवान रियासत की राजधानी थी, तो किस रियासत की राजधानी थी? तो 131 का आपका सही आंसर होगा ए, राजपुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रघुपुर गढ़ किला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो 132 का आपका सही आंसर होगा सी, कुल्लू में स्थित है रघुपुर गढ़ किला। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हिमाचल प्रदेश के किस व्यक्ति को, व्यक्तित्व को लोकप्रिय रूप से कविराज कहा जाता था? तो 133 का आपका सही आंसर होगा ए, पंडित पद्मदेव को जो है कविराज कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हिमाचल सड़क परिवहन निगम यानी एचआरटीसी जो है किस वर्ष जो है इसकी स्थापना हुई थी, किस वर्ष अस्तित्व में आई थी? तो 134 का आपका सही आंसर होगा डी, 1974 में, 1974 में जो थे इसकी फाउंडेशन हुई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चितकारा यूनिवर्सिटी हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? आपने सुना होगा चितकारा यूनिवर्सिटी, तो ये किस स्थान पे है? तो ये सोलन जिला में पड़ती है, बद्दी एरिया में, और जो एग्जैक्ट जो प्लेस है जहाँ पे पड़ती है उसका नाम है सी कल्लू झंडा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 136, इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल 2020 की थीम क्या थी? ये आपके करंट अफेयर्स के क्वेश्चन चल पड़े। तो इसका जो सही आंसर होगा 136 का ये होगा A, science for self reliant India and global welfare. Next question है आपका, राष्ट्रीय हरित अधिकरण ने हाल ही में किस राज्य को 14 प्रस्तावित हाथी कॉरिडोर के लिए एक्शन प्लान तैयार करने के निर्देश किया है? तो 137 का आपका सही आंसर होगा सी, उड़ीसा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 138, इमेजिन कप 2021 के भारत संस्करण के लिए माइक्रोसॉफ्ट का नॉलेज भागीदार कौन है? तो इसमें जो सही आंसर होगा 138 का ये होगा ए, राष्ट्रीय कौशल विकास निगम, ये जो इसमें आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, giant metre wave radio telescope जो हाल ही में समाचारों में था किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो एक सौ उनतालीस का आपका सही आंसर होगा डी, महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which is different from rest, मतलब कौन सा अन्य से भिन्न है? तो उसमें जो आपका सही आंसर होगा ये होगा इक्कीस ए, क्योंकि जो बाकी जो आपकी संख्या है, जो आपकी जो संख्या है, बाकी जो आपके नंबर्स हैं वो डिविजिबल नहीं है, जबकि 21 जो है डिविजिबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसी निश्चित कूट में स्टोव को ये लिखा जाता है एफ एन बी एल के, और उसी कूट में वोट्स को कैसे लिखा जाएगा? तो यहाँ पे देखिए स्टोव को कैसे लिखा गया है, एस को एफ लिखा गया है, टी को एन, ओ को बी और वी को एल और ई को के के रूप में। तो वी क्या है हमारा यहाँ पे, तो वी है हमारा यहाँ पे एल, तो यहाँ पे आपका एल आ गया और एल आ गया, और ओ है आपका बी, टी है आपका एन, ई है आपका के और एस है आपका एफ। तो बी जो है इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, संख्या श्रृंखला में कौन सा पद गलत है? तो इसमें देखिए यहाँ पे है 24, 27, 31, 33 और 36। तो इसमें जो गलत है ये है आपका सी 31, क्योंकि 24 प्लस 3 हो गया आपका 27, 27 प्लस 3 जो है आपका 30 आना था, 33 प्लस 3 जो है आपका 36, तो 31 जो है इसमें आपका गलत संख्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 143, यहाँ पे दिया है आ, संख्या यहाँ पे है आपकी, इसमें से पहले और छठे अंक की जो स्थिति है वो आपस में बदली जाती है, इसी प्रकार दूसरा और सातवां अंक आपस में बदले जाते हैं और इसी प्रकार आगे भी। इस पुनः व्यवस्था के बाद निम्न में से कौन सा दाईं ओर से तीसरा अंक होगा? तो ये जो आपकी संख्या है इनको जो है बदला जाता है, जो पहले अंक को है वो छठे अंक से बदला जाता है, जो आपको जो सेकंड जो आपकी सेकंड आपका नंबर है उसको सेवन्थ नंबर के साथ बदला जाता है और जो आपका थर्ड है उसको एट्थ के साथ, तो इसी प्रकार जो है इसमें बदला जाता है। तो इसमें पूछा गया है कि दाईं ओर से तीसरा अंक क्या होगा, तो आपका जो वर्ड आएगा, जो आपकी जो संख्या है आएगी, जब आप उसको दोबारा जो रीअरेंज कर लोगे सभी को तो उसमें जो आपकी वर्ड आएगा ये होगा आपका three eight six seven four five one zero nine two ये आएगा। तो इसमें से दा, दाईं ओर से तीसरी संख्या हो गई आपकी ज़ीरो। तो आंसर क्या हो गया इसमें आपका बी ज़ीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन सा वेद गीतों का संग्रह है? तो 144 का आपका सही आंसर होगा बी सामवेद। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 145, पल्लव वंश की स्थापना किसने की? तो 145 का आपका सही आंसर होगा ए सिंह विष्णु ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, स्थायी सेना वाला प्रथम प्रथम दिल्ली सुल्तान कौन था? तो 146 का आपका सही आंसर होगा ए अलाउद्दीन खिलजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 147, निम्न में से कौन सा कृष्णदेव राय के दरबार में रहता था? तो 147 का आपका सही आंसर होगा सी वल्लभाचार्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पिट्स इंडिया एक्ट किस वर्ष में पारित किया गया? तो 148 का आपका सही आंसर होगा ए सतारह सौ चौरासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? तो एक सौ उनचास का आपका सही आंसर होगा ए स्वामी विवेकानंद ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नौटंकी किस भारतीय राज्य का लोक नृत्य है? तो 150 का आपका सही आंसर होगा बी उत्तर प्रदेश का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन सा ग्रह आ, कौन सा ग्रह जो है आपका मॉर्निंग स्टार कहा जाता है, यानी भौर का तारा कहलाता है? तो एक सौ इक्यावन का आपका सही आंसर होगा ए शुक्र, शुक्र ग्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 152, तात प्रतिपन की घटना पृथ्वी के वायुमंडल की किस परत में होती है? तो एक 152 का आपका जो राइट आंसर होगा ये होगा बी क्षोभमंडल यानी ट्रोपोस्फेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वेल्ड किस देश के घास की जो है घास के मैदान है? तो 153 का आपका राइट आंसर होगा डी साउथ अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 154, कौन सी एक गर्म समुद्री धारा है? तो 154 का आपका राइट आंसर होगा डी कोरोशियो धारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बद्रीनाथ किस नदी के किनारे स्थित है? तो सही आंसर है आपका डी अलकनंदा, डी जो इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, खेतड़ी सिंघाना पट्टी किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो 156 का आपका राइट आंसर होगा डी कॉपर के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन सा ज्वारीय बंदरगाह है? तो 157 का आपका राइट आंसर होगा डी कांडला। नेक्स्ट है आपका, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची भाषाओं से संबंधित है? तो 158 का आपका राइट आंसर होगा डी आठवीं सूची, आठवीं अनुसूची। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सार्वजनिक खजाने का संरक्षक कौन है? तो 159 का आपका राइट आंसर होगा डी कैग। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पीतल इसकी मिश्र धातु है? तो 160 का आपका सही आंसर होगा ए कॉपर और जिंक की। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 160, 161, हाइपरमेट्रोपिया के सुधार के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो 161 का आपका राइट आंसर होगा बी, उत्तल लेंस यानी कॉन्वेक्स लेंस। नेक्स्ट है आपका पेलाग्रा जो है किस विटामिन की कमी से होता है? तो 162 का आपका राइट आंसर होगा बी, विटामिन बी थ्री की कमी से। नेक्स्ट आपके इंग्लिश के क्वेश्चन है, तो एंटीनम ऑफ डायनिटी इज, तो क्या है? 163 का सही आंसर होगा सी, सी जो इसमें आपका सही आंसर होगा, होगा विगोरस। नेक्स्ट है आपका करेक्टली स्पेल्ड वर्ड कौन है इसमें? तो ये है आपका डी, इनफैलिबल। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका I absolve you dash all blames, तो 165 का आपका राइट आंसर होगा सी, ऑफ। नेक्स्ट है आपका meaning of the idiom to turn the cover is, तो 166 का आपका राइट आंसर होगा C, to pass the crisis. Next है आपका पायल का संधि विच्छेद है, तो सही आंसर है इसमें आपका ए, पैजामा अल। नेक्स्ट है आपका 168 असंभव में समास है, तो 168 का आपका राइट आंसर होगा डी, अव्ययीभाव। नेक्स्ट है आपका पुट देना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसमें से आपका सही आंसर होगा ये होगा नष्ट कर देना। नेक्स्ट है आपका फिलहाल में उपसर्ग है, तो 170 का आपका राइट आंसर होगा ए, फिल। सो गाइज ये थे जीके क्वेश्चन जो हमने सॉल्व किए। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, और अगर आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, और अगर आप चाहें तो मेरा Telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर किसी क्वेश्चन का मैंने गलत आंसर बता दिया होगा तो कमेंट में मुझे जरूर बताइएगा कि इसका सही आंसर क्या होगा, मैं उसको पिन कर दूंगा। सो गाइस इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।